अगनी पत से करते हैं, सरकार ने साफ कर दिया है कि सेना में आने वाला हर युवा अगनी पत से होकर ही गुज़रेगा, इससे एक बात तय है, हंगामा कितना भी हो, सरकार अपने इस मिरड़े से पीछे हटने वाली नहीं है, इस संदेश के आने के बाद सेना एक्टिव हो नीतियों में बदल जाते हैं, हम आपको अगनी वीरों की भरती से जुड़ा नोटिफिकेशन ना सिर्फ दिखाएंगे, बल्कि उसका मतलब भी समझाएंगे, अगनी पत स्कीम को लेकर देश में समय जो बवाल है, उसकी जड़ इस नोटिफिकेशन को देखकर आप समझ ज हैं, यह बहुत साफ है इस नोटिफिकेशन से, इंवोल्मेंट एक थर्ड पॉइंट, अगनी वीरों को ना पेंशन मिलेगी, ना ग्राचुटी मिलेगी, क्योंकि यह चार साल की सर्वेस है, पांच साल की नहीं है, अगले पॉइंट पर आईए, पॉइंट भी सर्वेस पर उसका जो सब सेक्शन टू है, अगनी अगनी वीर सेना में एक अलग रैंक होगी, इनकी रैंक बिल्कुल इतर होगी, सेना के जवानों से पहले चार वर्षों में ये बात सेना ने इस नोटिफिकेशन के जरिए साफ कर दी है, इनकी चार साल की सेवा के दौरान जो छुप् पूर्व सेना कर्मी होने से जुड़ी कोई सुविधा उन्हें नहीं मिल पाईगी, सेना में सेवा समाप्ति के बाद सेने जानकारी बाहर साजा नहीं कर सकते, नियम तोडने पर OSA Official Secret Act 1923 के तहट उनके खिलाफ कारिवाई होगी, ये बहुत साफ अब अगनी वीरों के कि हर बैच में से 25 प्रतिशत अगनी वीरों का चैन सेना में किया जाएगा, ये चैन अगनी वीरों के अधिकार क्षेतर में नहीं है, ये चैन सेना का आधार होगा, अगनी वीर को 4 साल बाद सेवा निधी पैकेज के तहट 11,71 रुपए मिलेंगे, 11,71 चार साल बाद अगनी पर हम चलते हैं, भावी अगनी वीर ये आखरी पॉइंट है, 4 साल बाद उनको कितना पैसा मिलेगा, उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, डीटेल इंस्ट्रक्शन शेल भी इस्शूड सेप्राइगा,